जय वीरभद्रेश्वर दोस्तों तो आज हमने काटा पेड़ जो कि हमारे घर के बगल में सूखा हुआ था। और ये मेरी दीदी के बेटे ने और मेरी माँ जी ने नीचे से काटा और मैंने इसको ऊपर से बाँध कर ऊपर से तोड़ने की कोशिश की। हमने इसको मिलकर तोड़ा, लेकिन इसमें तोड़ने में लग गए हमको बहुत ज़्यादा टाइम। कम से कम दो तीन घंटे तक ये लकड़ी ना हिलने का नाम ले रही थी, ना टूटने का नाम ले रही थी, क्योंकि ये बहुत पुरानी लकड़ी है और ये हमारे यहाँ पे कणदी बोलते हैं, कणदी की लकड़ी है जो कि बहुत मज़बूत होती है। इसको तोड़ना आसान नहीं होता, बहुत मुश्किल होता है इसको तोड़ना। ये बहुत लंबा पेड़ है, लेकिन हमने इसको तोड़ने के लिए ऊपर से बांधी रस्सी, नीचे से पहले हमने काटा था कुल्हाड़ी से, फिर मैं चढ़ी पेड़ में और ये मेरी दीदी का बेटा इसको लगातार काटे जा रहा, खींचे जा रहा था, अपने जोर लगाए जा रहा था, जहाँ जितना इस पर ताकत थी वो अपनी ताकत इस पर लगाए जा रहा था। लेकिन यहाँ पे ये पेड़ जो कि मुश्किल से हिलने का नाम भी नहीं ले रहा था, इतनी देर में हमको लग गया भूख और हम, मैं चली गई नीचे और यहाँ पे तब तक मेरी दीदी का बेटा इसको लगातार काटे जा रहा था, काटे जा रहा था। ये लकड़ी मोटी भी बहुत ही आपको भले फ़ोन में दिख नहीं रही होगी, लेकिन ये दिख रही, ये बहुत मोटी है। इसने हमारी जो हालत कर दी थी, हम सोच रहे थे कि ये मुश्किल ही होगा क्योंकि हम यहाँ पे हरे पेड़ नहीं काटते, यहाँ पे हरे पेड़ काटना अलाउड नहीं है, क्योंकि ये हमारे यहाँ पे पूरा है जंगलात के उसमें अलाउड नहीं होता है, क्योंकि हरा काटना अच्छा नहीं माना जाता है, क्योंकि वो पेड़ हमने लगाए होते हैं या हमारे आसपास जमे होते हैं तो हम उन पेड़ों को, हरे पेड़ों को नहीं काटते हैं। तो जब वो सूख जाते हैं हम उनको तभी तोड़ काट पाते हैं जब उन पे जान नहीं होती है। तो हमारे लिए भी लकड़ी काटना दूर जाना था हमने, तो हमारे घर के पास में थी। इससे पहले हमने दो तीन पेड़ और काट चुके थे, मेरा बेटा, दीदी का बेटा और मैं। और इसके बाद हमने मिलकर उन पेड़ों को नीचे लाए, उनको घर के पास रखा। ये ये तो हमारे घर के बिल्कुल ही पास था, जो कि हमने सोचा कि ये बड़ी आसानी से कट जाएगा, उसको बाद में काटेंगे, लेकिन हमको तब तक भूख लग गई। फिर हमने खाना पीना बनाया, मैंने खाना बनाया, इसने कहा मैं खाना तो आज तभी खाऊंगा जब तक मैं ये पेड़ नहीं गिरा देता है। पेड़ गिराने के बाद इसको लगेगा कि हाँ मैंने कुछ काम किया, तो इसने लगा रहा, लगातार मेहनत करने से ही कहते हैं ना, विनर नेवर क्विट और क्विटर नेवर विन। तो इसने भी वही काम किया है कि इसने अपनी लगातार मेहनत से इस पेड़ को देखो आधा तोड़ चुका था और उसके बाद इसने आधी और कोशिश की जिससे इसका पेड़ काफ़ी देर बाद टूटा। इसने अपने दोस्तों को दिखाने के लिए सेल्फी वगैरह ली, एक वीडियो बनाई कि मैं यहाँ पे इतनी मेहनत कर रहा हूँ, क्योंकि ये भी बहुत सालों बाद दिल्ली से आया था। इसके बाद इसने काट दिया पेड़ और अब ये देखो कितनी खुशी मनाते हुए यहाँ पे चिल्ला रहा है कि मैंने यस, मैंने तोड़ दिया, मैंने कर दिखाया, मैंने कर दिखाया। मैं भी इसको बार बार हौसला दे रही थी कि यस गोलू तू कर सकता है, कर सकता है। तो इसने इसके बेचारे के कंधे में बहुत हाथ में छाले पड़ गए थे कुल्हाड़ी चलाते चलाते। यहाँ से निकलने के बाद इसने चलाया पे बीच से और यहाँ बीच में फंस गया हमारे नल में। ये देखो ये इतने ऊपर है और इसके बाद इसको मेरी मम्मी जी ने नीचे से खींचा क्योंकि नल के बीच में फंस गया, दूसरी पेड़ के जड़ के बीच में जाके फंस गया। अब हमारे लिए वही हँसी बन गई थी कि ये हमारे लिए एक हँसी का कारण बन गया था कि अब ये ऊपर से तो कट गया लेकिन अब नीचे से कैसे निकाला जाए। तो मम्मी ने इसको जैसे जैसे करके यहाँ से निकाला और उसके बाद कोशिश करते रहे करते रहे और फिर वो निकल गया नीचे। काफ़ी नीचे गिराने के बाद फिर हमने उसको बाहुबली का खिताब दे दिया कि तू हमारे घर का बाहुबली है। तो फ्रेंड्स, ये हमारे पहाड़ की लाइफ है और ये हमारे पहाड़ का सुंदर सा व्यू। तो ओके फ्रेंड्स, आपको मिलते हैं अगली वीडियो में। Okay, bye bye. और साथ में आपको नए साल की ढेर सारी शुभकामनाएँ। आप सबके जीवन में नया साल बहुत खूबसियाँ लेके आए। Bye bye.